प्रिय विद्यार्थियों, वंदे मातरम। प्रतियोगी परीक्षाओं की शुरुआत करने वाले नए विद्यार्थियों के लिए भाटिया आश्रम की एक नई पहल उपनयन के माध्यम से हम अभी तक पढ़ रहे हैं अर्थशास्त्र एवं भारतीय अर्थव्यवस्था के 150 आधारभूत प्रश्नों के बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। अब तक हम 15 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा कर चुके हैं। आगे की हमारी चर्चा को हम शुरुआत शुरू करते हैं। 16 नंबर प्रश्न हमारा है, वैदेशिक संबंधों के आधार पर अर्थव्यवस्था को किन दो भागों में विभाजित किया गया है, वर्णन कीजिए। अब तक जो हमारे 15 प्रश्न हुए हैं उसमें हमने अर्थशास्त्र एवं अर्थव्यवस्था के अर्थों को समझा, मतलब को समझा कि समष्टि एवं व्यष्टि अर्थशास्त्र होता क्या है, अर्थव्यवस्था को किस आधार पर पूंजीवादी, समाजवादी या मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। अब हमारा प्रश्न है कि वैदेशिक संबंधों के आधार पर, यानी कि कोई देश जो अपनी विदेश नीति बनाता है, दूसरे देशों के साथ जो संबंध बनाता है, उस आधार पर कितने भागों में अर्थव्यवस्था को बांटा जा सकता है। तो आपकी स्क्रीन के सामने है, दो भागों के आधार पर बांटा जा सकता है। एक है बंद अर्थव्यवस्था जिसे क्लोज्ड Economy कहा जाता है, दूसरी है खुली अर्थव्यवस्था जिसे ओपन Economy कहा जा सकता है। बंद अर्थव्यवस्था क्या होती है? यह वह अर्थव्यवस्था है जिसका किसी अन्य देश या अर्थव्यवस्था से व्यापारिक संबंध नहीं होता, अर्थात आयात निर्यात शून्य होता है। बंद अर्थव्यवस्था, जैसा कि इसके नाम से हमें विदित होता है, हमें इसके नाम से समझ में आता है कि किसी दूसरे देश के साथ किसी भी प्रकार का न तो आयात होता है और न ही निर्यात होता है। उस प्रकार की अर्थव्यवस्था क्लोज्ड Economy, बंद अर्थव्यवस्था कहा जा सकता है। अब हम थोड़ा सा बात करते हैं कि क्या वास्तव में अभी हाल फिलहाल में या वर्तमान की परिस्थितियों में जो 2023 है उस समय क्या कोई देश बंद अर्थव्यवस्था का उदाहरण है, शुद्ध रूप से बंद अर्थव्यवस्था का उदाहरण है? तो हमें यह लगता है कि बंद अर्थव्यवस्था का उदाहरण ऐसा कोई भी देश नहीं है। उसके पीछे का कारण ये भी है क्योंकि पूरी दुनिया में जितने भी देश हैं वे आत्मनिर्भर नहीं होते हैं। वे क्या होते हैं? वे आत्मनिर्भर नहीं होते हैं, क्योंकि कोई भी देश जब पूर्णतः आत्मनिर्भर बन जाता है तभी जाके ये स्थिति बनती है कि वो न तो आयात करे और न ही निर्यात करे। लेकिन हमें पता है कि जो प्रकृति है, प्रकृति ने सभी देशों को अलग-अलग परिस्थितियों से, अलग-अलग संसाधनों से नवाजा है। जैसे कि अगर हम अरब कंट्रीज की बात करें तो वहाँ क्रूड ऑयल ज़्यादा है। भारत की बात करें एग्रीकल्चर यहाँ ठीक ठाक है, हमारे यहाँ खनिज काफ़ी अच्छी मात्रा में मिलते हैं। तो इस तरीके से अलग-अलग देशों की भौगोलिक अवस्थाओं के आधार पर वहाँ नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक संसाधन अलग है। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि बंद अर्थव्यवस्था मात्र एक काल्पनिक अर्थव्यवस्था अब रह गई है। यूं कहें कि इतिहास में भी शायद ही ऐसा कोई देश, ऐसा कोई क्षेत्र रहा हो कि वो बंद अर्थव्यवस्था का एक परफेक्ट, एक विशुद्ध, एक प्योर एग्जाम्पल रहा हो, क्योंकि उसके लिए बंद अर्थव्यवस्था होने के लिए जरूरी है कि वह दहेज पूर्णतः, वह कंट्री पूर्णतः आत्मनिर्भर हो। लेकिन हमारा जो नेचर है, चाहे वो मानव का नेचर हो, चाहे वो देश का नेचर हो, पूर्णतः आत्मनिर्भर का नहीं होकर परस्पर निर्भरता का होता है, इसीलिए हम एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। तो ये रहा बंद अर्थव्यवस्था की बात। तो ऐसा कोई एग्जाम्पल हमें नहीं मिलता। खुली अर्थव्यवस्था, ओपन अर्थ Economy, बंद अर्थव्यवस्था के एकदम उल्टा विपरीत है। इसके अंतर्गत एक देश द्वारा अन्य देशों से आयात एवं निर्यात के माध्यम से वित्तीय एवं व्यापारिक संबंध स्थापित किए जाते हैं। तो हम जब न्यूज़पेपर को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि भारत के कई देशों के साथ विदेशी व्यापार के संबंध है, कई अन्य देशों के साथ भारत के साथ विदेशी व्यापार के संबंध है, आर्थिक संबंध हमें कहते हैं। कईयों के साथ भारत का जो विदेशी व्यापार है वो अच्छी स्थिति में है, कईयों के साथ हमारा जो विदेशी व्यापार होता है वो घाटे की स्थिति में होता है, जिसमें एक बड़ा एग्जाम्पल हम देखते हैं कि चीन, चीन से हम ज्यादा क्या करते हैं, ज्यादा हम करते हैं आयात और कम करते हैं निर्यात। यानी कि जब हम ज्यादा सामान, ज्यादा वस्तुएं, सेवाओं का आयात करते हैं, जब चीजें मंगाते हैं और कम उसकी अपेक्षा में अनुपात में निर्यात करते हैं, तो स्वाभाविकतः क्या होगा, घाटे की वित्तीय स्थिति होगी। तो यानी कि अब हम देख सकते हैं कि पूरी दुनिया जो है वो ओपन Economy हो चुकी है, खुली अर्थव्यवस्था हो चुकी है। और उसके पीछे की वजह भी ये है क्योंकि कोई भी देश आत्मनिर्भर नहीं है। और साथ ही साथ आज का दौर क्या है, वैश्वीकरण का दौर है, ग्लोबलाइजेशन का दौर है। यानी कि पूरी दुनिया के जितने भी देश हैं वो किसी ना किसी तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, राजनीतिक संबंधों के आधार पर, आर्थिक संबंधों के आधार पर और कई अन्य सांस्कृतिक संबंधों के आधार पर भी। तो वैश्वीकरण है। और हम ये देखते हैं कि अगर भारत के संदर्भ में हम बात करें, हमारे देश भारत के संदर्भ में बात करें, तो जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे, जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी। पीवी नरसिम्हा राव भारत के प्रधानमंत्री थे, नरसिम्हा राव भारत के प्रधानमंत्री थे। और इस समय क्या होता है, इस समय भारत में एक नीति अपनाई जाती है जिसे एलपीजी की नीति कहते हैं। तो ये एलपीजी, एलपीजी सिलेंडर नहीं होकर इसका मतलब होता है लिबरलाइजेशन, एल का, पी का प्राइवेटाइजेशन और जी का ग्लोबलाइजेशन, यानी कि उदारीकरण, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। इसका अर्थ यह हुआ कि 1991 से पहले हमारी जो अर्थव्यवस्था थी या हमारी आर्थिक जो संरचना थी उसमें हम उदारीकृत नहीं थे, निजीकरण नहीं था इतना, और वैश्वीकरण यानी कि विश्व की अर्थव्यवस्था से हम नहीं जुड़े हुए थे उस अनुपात में, या फिर बिल्कुल ही कम मात्रा में हम जुड़े हुए थे। तो 1991 एक हमारे लिए टर्निंग पॉइंट था। उसके बाद हमने पूरी अपनी अर्थव्यवस्था को ओपन कर दिया और हमारी अर्थव्यवस्था खुली अर्थव्यवस्था बन गई। और आजकल विश्व के जितने भी देश हैं वो ओपन Economy के उदाहरण कह सकते हैं, क्योंकि एलपीजी अब प्रचलित है। आगे चलते हम प्रश्न नंबर 17, आर्थिक क्रियाओं के आधार पर, इकोनॉमिक एक्टिविटी के आधार पर अर्थव्यवस्था को कितने सेक्टर्स, कितने क्षेत्रों में विभक्त किया जाता है? आपकी स्क्रीन के सामने तीन क्षेत्रों के नाम हैं, तीन क्षेत्रों के नाम है। पहला है प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और तृतीयक क्षेत्र। तो मुख्यतः साधारणतः और बेसिक तरीके से बात करें तो अर्थव्यवस्था को इकोनॉमिक एक्टिविटी, आर्थिक क्रियाकलाप, गतिविधियों के आधार पर तीन क्षेत्रों में बांटा जाता है। लेकिन हाल फिलहाल में जो विषय विशेषज्ञता बढ़ गई है उसमें हम कहीं ना कहीं चतुर्थ क्षेत्रक भी पढ़ते हैं, चतुर्थ क्षेत्र का नाम भी पढ़ते हैं, पंचम आर्थिक क्षेत्र को भी हम पढ़ते हैं, चौथा भी हम पढ़ते हैं और पांचवा भी हम पढ़ते हैं। लेकिन बेसिक अगर बात करें वो तीन क्षेत्रों को में बांटा जा सकता है। प्राइमरी सेक्टर को हम जनरली क्या कह देते हैं, एग्रीकल्चर के नाम से भी जानते हैं। द्वितीय क्षेत्र को हम इंडस्ट्री या उद्योग क्षेत्र भी कह देते हैं और तृतीय क्षेत्र को हम सेवा सेक्टर भी <coughs> कह देते हैं। तो इस आधार पर अर्थव्यवस्था को हम तीन मुख्यतः बांट सकते हैं और आजकल चतुर्थ और पंचम क्षेत्र के, और चतुर्थ क्षेत्र में हम कहते हैं कि जो ज्ञान आधारित सेवाएं होती है या फिर सूचना के आधार पर जो सेवा होती है, जैसे उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं मीडिया से जुड़ी हुई, सोशल मीडिया से जुड़ी हुई जो भी ये क्षेत्र है, ये सारे के सारे चतुर्थ क्षेत्र में आ जाते हैं। पंचम क्षेत्र में हम देखते हैं कि जो भी बड़े नीतिगत फैसले होते हैं, जो भारत में राजनीतिक बड़े नीतिगत फैसले होते हैं या फिर बड़े डिसीजन लिए जाते हैं, उस प्रकार के जो क्रियाकलाप होते हैं वो पंचम क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो ये आप ध्यान दीजिएगा, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र में आर्थिक क्रियाओं के आधार पर अर्थव्यवस्था को वर्गीकृत किया जा सकता है।
क्वेश्चन है अठारह, प्राथमिक क्षेत्र को परिभाषित करना है, डिफाइन करना है कि एक्चुअल में जो प्राइमरी सेक्टर है वो होता क्या है। ठीक है, हमने ये जाना कि आर्थिक जो गतिविधियां होती है उसके आधार पर सामान्यतः तीन विभाजन है, और अब अभी देख रहे हैं कि चतुर्थ भी आ गया, पंचम भी आ गया। <coughs> तो प्राथमिक क्षेत्र में हम देखते हैं कि उन आर्थिक गतिविधियों को शामिल किया जाता है जो प्रकृति से प्रत्यक्ष से, नेचर से, प्रकृति से, पर्यावरण से प्रत्यक्ष से संबंधित होते हैं। जैसे एग्जाम्पल हमने कहा कि इसे एग्रीकल्चर भी आता है, पशुपालन आता है, मत्स्य पालन, वानिकी, खनन एवं उत्खनन। तो ये सभी जो प्रकार लिखे हुए हैं <coughs> ये सभी के सभी प्राइमरी सेक्टर में आ जाते हैं। तो आप प्राथमिक क्षेत्र को देखिए कि प्राथमिक क्षेत्र की मुख्य बात क्या है। प्राथमिक क्षेत्र की मुख्य बात है प्रकृति से जिसका प्रत्यक्ष संबंध होता है, प्रकृति से जिसका प्रत्यक्ष संबंध होता है, नेचर से जिसका प्रत्यक्ष संबंध होता है, वहां से जो रॉ मटेरियल, कच्चा माल प्राप्त किया जाता है उसे प्राइमरी सेक्टर कहा जाता है। जिसमें एग्जाम्पल हमने देखा मुख्यतः एग्रीकल्चर, इससे जुड़ा हुआ पशुपालन, मत्स्य पालन, वानिकी, खनन, उत्खनन। तो हमारे पास अगर एमसीक्यू आ जाए, प्रश्न पूछा जाए कि निम्न में से कौन सा प्राथमिक क्षेत्र है में शामिल है या नहीं है, तो ये जितने भी एग्जाम्पल आ जाते हैं ये सभी प्राथमिक क्षेत्र में शामिल हो जाते हैं। अब प्राथमिक क्षेत्र को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य की बात करें। प्राथमिक क्षेत्र का जो दूसरा नाम है वह है कृषि व संबंधित क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र का एक अन्य नाम है एग्रीकल्चर और इससे संबंधित क्षेत्र। संबंधित क्षेत्र में क्या आता है? पशुपालन, मत्स्य पालन, ये सारे आ जाते हैं। और इसके अतिरिक्त हम देखते हैं कि जो जीडीपी है, हमारे देश की, भारत की जीडीपी है, और जीडीपी को हम देखते हैं कि सकल घरेलू उत्पाद हिंदी में कहा जाता है। और जीडीपी का सामान्य मतलब होता है कि किसी देश, किसी कंट्री, किसी देश की सीमा के भीतर, किसी देश की सीमा के भीतर वस्तुओं और सेवाओं, वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य, अंतिम मौद्रिक मूल्य जीडीपी कहलाता है। यह परिभाषा हो गई जीडीपी की।
किसी भी देश यानी कि भारत की सीमा के भीतर जो हमारी बाउंड्रीज है बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर लगभग, उसकी बाउंड्री के भीतर जो भी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है और उन उत्पादन का जो अंतिम मौद्रिक मॉनेटरी मूल्य है वो जीडीपी कहलाता है। और हम देखते हैं कि हमारी पूरी जीडीपी में लगभग अठारह पॉइंट आठ प्रतिशत, अठारह पॉइंट आठ प्रतिशत ये दो हजार इक्कीस बाईस के मैं आंकड़े की बात कर रहा हूं, उसमें एग्रीकल्चर प्राथमिक सेक्टर का योगदान रहा है। और दो हजार इक्कीस बाईस में, दो हजार इक्कीस बाईस में एग्रीकल्चर ने तीन प्रतिशत की दर से ग्रोथ दिखाई है, वृद्धि दिखाई है। ये दूसरा इंपॉर्टेंट तथ्य मैं आपको बता रहा हूं। तो पहला इंपॉर्टेंट तथ्य, लगभग अठारह पॉइंट आठ प्रतिशत पूरी हमारी जो जीडीपी है उस जीडीपी में एग्रीकल्चर का रोल है। दो हज़ार इक्कीस बाईस में तीन प्रतिशत की वृद्धि के साथ एग्रीकल्चर ने वृद्धि की है, विकास किया है। और अभी जो आर्थिक समीक्षा आई है भारत सरकार की नई दो हज़ार बाईस तेईस, उसके हिसाब से दो हज़ार बाईस तेईस में तीन पॉइंट पांच प्रतिशत, तीन पॉइंट पांच प्रतिशत की दर से वृद्धि करेगा। तीन पॉइंट पांच प्रतिशत की दर से वृद्धि कौन सा सेक्टर करेगा? एग्रीकल्चर सेक्टर करेगा। ये हमें ध्यान में रखना है। तो कुछ इंपॉर्टेंट तथ्यों की हमने बात करी प्राइमरी सेक्टर को लेकर। अब चलते हैं द्वितीयक क्षेत्र क्या होता है, इसको परिभाषित करना है। द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत निर्माण एवं विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित आर्थिक क्रियाओं को शामिल किया जाता है, जैसे कि भवन निर्माण, लोहे एवं इस्पात उद्योग, वाहन निर्माण। तो कहने का मतलब यह है प्राथमिक क्षेत्र में प्रकृति से संबंधित सीधे, और इसके अंतर्गत जहां मैन्युफैक्चरिंग होगी कच्चे माल की, जहां निर्माण होगा वो द्वितीय क्षेत्र कहलाएगा। और द्वितीय क्षेत्र को प्रचलित भाषा में औद्योगिक क्षेत्र या उद्योग क्षेत्र भी बोल देते हैं, औद्योगिक क्षेत्र या उद्योग क्षेत्र भी बोल देते हैं। दो हज़ार इक्कीस बाईस के आंकड़े के हिसाब से हमने देखा कि अट्ठाईस पॉइंट दो प्रतिशत पूरी जीडीपी में, पूरी भारत की जीडीपी में इस सेक्टर का योगदान रहा। कितना? अट्ठाईस पॉइंट दो प्रतिशत का योगदान रहा। और आर्थिक समीक्षा दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार यह सेक्टर जो है चार पॉइंट एक प्रतिशत की ग्रोथ दिखाएगा, चार पॉइंट एक प्रतिशत की ग्रोथ के साथ वृद्धि करेगा। ये वृद्धि की बात है, ठीक है। और ये जो पूरा जीडीपी है उसमें जीडीपी के योगदान की बात है। और कितने प्रतिशत की दर से वृद्धि करेगा ये सेक्टर? चार पॉइंट एक प्रतिशत की दर से ये सेक्टर वृद्धि करेगा और काफी इंपॉर्टेंट सेक्टर माना जाता है किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए।
चलते हैं तृतीय क्षेत्रक में। तृतीय क्षेत्रक में किन आर्थिक गतिविधियों को शामिल किया जाता है? तो अब तक जो हम प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्रक पढ़कर आए हैं उसमें वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, वस्तुओं का प्रोडक्शन किया जाता है। लेकिन अब उन क्षेत्रकों को सेवा की भी जरूरत होगी, तो तृतीय क्षेत्र को हम कहते हैं सेवा सेक्टर, सेवा क्षेत्रक। इसमें शामिल आर्थिक क्रियाएं हैं बैंकिंग, बीमा, परिवहन, संचार, पर्यटन, व्यापार, शिक्षा एवं स्वास्थ्य। और भी बहुत सारी सेवाएं जो है वो सेवा सेक्टर के अंतर्गत गतिविधियां आ जाती है। जैसे कि स्ट्रीट वेंडर जो है, जो गलियों में सब्जी, फल फ्रूट बेचने का काम करता है, वो भी एक प्रकार की सेवा दे रहा है, वो भी सेवा सेक्टर के अंतर्गत आएगा। एक जो नाई है वो बाल काटने की सेवा दे रहा है, वो भी सेवा सेक्टर में आएगा। शिक्षा में एक मास्टर, एक अध्यापक पढ़ाने का काम कर रहा है, वो भी सेवा सेक्टर में आ जाएगा। एक डॉक्टर अपने मरीज का इलाज करने की सेवा दे रहा है, वो भी सेवा सेक्टर में आ जाएगा। यानी कि सेवा सेक्टर में किसी वस्तु का उत्पादन नहीं होता, सर्विस दी जाती है। और सेवा सेक्टर को लेकर कुछ हम फैक्ट्स की बात करें, कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य की बात करें सेवा सेक्टर में, और हम बात करें कि सेवा सेक्टर का भारत की जीडीपी, सकल घरेलू उत्पादन में योगदान जो है लगभग 53% का योगदान है। सेवा सेक्टर का योगदान है 53% का योगदान है। और इस सेक्टर ने 2021-22 में 2021-22 में 8.4% की वृद्धि दिखाई है। 8.4% की वृद्धि इस सेक्टर ने दिखाई है। और आर्थिक समीक्षा, जो भारत सरकार की आर्थिक समीक्षा आती है प्रति वर्ष फरवरी माह में बजट के साथ, 2022-23 के अनुसार आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार क्या है कि सेवा सेक्टर 9.1% की वृद्धि दिखाएगा। तो कहने का मतलब यह है कि अर्थव्यवस्था में सबसे ज्यादा जीडीपी में योगदान सेवा सेक्टर का है और सबसे ज्यादा ग्रोथ भी ये सेक्टर अभी दिखा रहा है। और इसके साथ मैं एक फैक्ट्स आपको बता दूं कि अभी हम एग्रीकल्चर को पढ़कर आए हैं और एग्रीकल्चर का जीडीपी में योगदान लगभग 18.8% है और सेवा सेक्टर का जो योगदान है लगभग 53% है। कहने का मतलब है सबसे ज्यादा जीडीपी में सेवा सेक्टर का योगदान है और सबसे कम एग्रीकल्चर का योगदान है। लेकिन इंपॉर्टेंट और मजे की बात यह है कि सबसे ज्यादा जीडीपी में योगदान होने के बावजूद सेवा सेक्टर उस अनुपात में रोजगार नहीं देता। तो इसका मतलब है भारतवर्ष में एग्रीकल्चर पर सबसे सबसे अधिक रोजगार जो देने वाला सेक्टर है वो एग्रीकल्चर सेक्टर है, या फिर सबसे ज्यादा ज्यादा जहां डिपेंडेंसी, जहां निर्भरता है वो एग्रीकल्चर सेक्टर पर है। तो ये हम जो बेसिक चीज पढ़ रहे हैं, और ये ऐसा क्यों है, जब हमें बेसिक समझ में आ जाएगा तो हमें समझ में आएगा कि एग्रीकल्चर कम जीडीपी में योगदान दे रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा निर्भरता लोगों की जो है, रोजगार जो है वो ये सेक्टर दे रहा है, और सबसे ज्यादा जीडीपी में ये, अ, सेवा सेक्टर, अ, रोल प्ले कर रहा है, लेकिन उस अनुपात में ये रोजगार क्रिएट नहीं कर रहा। और उसी की एक वजह है कि भारत में जो बेरोजगारी की समस्या है उसका एक प्रमुख कारण यह है कि इसमें कुछ विरोधाभास है। तो ये तृतीय क्षेत्र की हम बात कर रहे थे। अब चलते हैं भारत में आर्थिक नियोजन। अब तक हमने आर्थिक गतिविधियों के बारे में प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक इनको पढ़ा, और हमने पढ़ा कि चतुर्थ और पंचम क्षेत्रक भी अब आ चुके हैं Economics में। अब भारत में आर्थिक नियोजन, यानी कि भारत जब ब्रिटेन की, यूके की, इंग्लैंड की दासता से मुक्त हुआ, आजाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, उसके बाद भारत ने अपना आर्थिक मुकद्दर तय करने के लिए, अपनी आर्थिक नियति को तय करने के लिए प्लान बनाया, क्योंकि प्लान के बिना तो कुछ संभव नहीं है, चाहे वो एक देश हो, चाहे वो एक राज्य हो, चाहे वो एक व्यक्ति हो, चाहे वो एक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाला, अ, विद्यार्थी हो, प्लान मजबूत होना जरूरी है। तो प्रश्न 21 भी यही कह रहा है कि नियोजन, प्लानिंग क्या है, प्लानिंग क्या होती है। सिंपल सी बात है कि एक प्रतियोगी परीक्षा के सामने जो तैयारी करने वाला बच्चा है उसके सामने सबसे बड़ा द्वंद्व यही होता है कि वो बहुत सारी रणनीतियां, बहुत सारी प्लानिंग बनाता है, प्लानिंग सेट नहीं होती तब उसे नौकरी लगने में वेट करना होता है, प्लानिंग सेट नहीं होती तब उसे नौकरी लगने में वेट करना होता है। अब प्लानिंग सेट कैसे होगी? जब बेसिक फिट होंगे, बेसिक जो नॉलेज है, जो फंडामेंटल नॉलेज है, उसका अच्छे से ज्ञान होगा, नहीं कि गाइड आपने बड़ी बड़ी पढ़ ली हो। तो प्लानिंग क्या होती है, इसको अगर डिफाइन करें औपचारिक भाषा में, नियोजन वह प्रक्रिया, वह प्रोसेस है जिसमें किसी लक्ष्य, टारगेट को प्राप्त करने के लिए सर्वप्रथम उसकी विस्तृत योजना, रणनीति, युद्ध को निकालने की योजना बनाई जाती है, तत्पश्चात योजना के अनुसार लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। यानी कि एक रणनीति होती है, आप प्लान बनाते हो, आप प्राथमिकता सेट करते हो, फिर उस प्लान के बाद आप काम करना शुरू करते हो, एक्शन में आना शुरू करते हो, और उस एक्शन को जब आप निरंतर निरंतर कंसिस्टेंसी के साथ चलते हैं तो वो लक्ष्य की भी प्राप्ति हो जाती है। तो प्लान सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि प्लान से क्या होती है, किसी देश की प्राथमिकता तय हो जाती है। यहां हम देश की बात कर रहे हैं, प्राथमिकता, प्रायोरिटी सेट होना जरूरी है, प्राथमिकता सेट होना जरूरी है, चाहे वो देश हो, चाहे वो विद्यार्थी हो, चाहे वो व्यक्ति हो। प्राथमिकता जैसे, जैसे विद्यार्थी की प्राथमिकता है कि उसे किसकी तैयारी करनी चाहिए, फिर उसकी तैयारी करने के बाद उसे क्या पढ़ना चाहिए, ठीक है, उसे किस अनुपात में किस विषय को पढ़ना चाहिए, ये सारी के सारी ये प्राथमिकताएं होती है, प्रायोरिटी होती है। और जब प्रायोरिटी तय हो जाती है तो हम एक रणनीति, एक स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, एक स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। और जब स्ट्रेटेजी बना लेते हैं तो उसका क्रियान्वयन सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है। प्लानिंग बनाना काफी नहीं होता, प्लानिंग का इंप्लीमेंटेशन, प्लानिंग को लागू करना, प्लानिंग को अप्लाई करना सबसे महत्वपूर्ण होता है। तो प्राथमिकता सेट हो जाती है, रणनीति बनती है, क्रियान्वयन हो जाता है। तो प्लानिंग का मतलब यही है। और भारत के इस संदर्भ में हम प्लानिंग की बात कर रहे हैं और हम देख रहे हैं कि भारत के आजाद होने से पहले 1947 में भारत आजाद हुआ, उसी डिकेड में यानी कि 1940 से 50, 1940 से 50 के दशक में भारत की आर्थिक संरचना कैसी हो उसके लिए बहुत सारे अलग-अलग लोगों ने अपने विचार रखना शुरू किए, अलग-अलग बातें करना शुरू की कि भारत का आर्थिक विकास बढ़िया से कैसे हो सकता है, कैसे एक भारत जो है बेहतर लोकतंत्र बन सकता है, आर्थिक विकास कर सकता है। और उसमें प्रश्न नंबर 22, भारत के लिए नियोजित प्लान्ड विकास की रूपरेखा सबसे पहले किसके द्वारा प्रस्तुत की गई, ये प्रश्न कहता है। तो ये प्रस्तुत की गई एम विश्वेश्वरैया द्वारा 1934 में प्रकाशित उनकी किताब जिसका नाम भी प्लान्ड Economy फॉर इंडिया में भारत के लिए सबसे पहले नियोजित विकास, एक प्लान्ड Economy, प्लान्ड डेवलपमेंट की बात की गई। तो एम विश्वेश्वरैया के बारे में बात करते हैं। मोक्ष गुंडम, पूरा नाम जो है इनका डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया। इनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष 15 सितंबर को राष्ट्रीय अभियंता दिवस, यानी कि हिंदी में अभियंता बोलते हैं, इंजीनियर दिवस मनाए जाते हैं। तो भारत के सबसे प्रसिद्ध नियोजन, नियोजितकर्ता बोल सकते हैं, नियोजनकार बोल सकते हैं, सबसे बड़ा इंजीनियर बोल सकते हैं, जिन्होंने भारत में नहरों को, बांधों को बनाने की पूरी एक प्लानिंग बताई थी और इन्हीं के जन्म दिवस पर अभियंता दिवस मनाया जाता है। और सबसे पहले इन्होंने ही प्लान्ड Economy फॉर इंडिया में नियोजित विकास की बात करी थी। 23 नंबर प्रश्न कहता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारत में नियोजन की संभावना पर विचार करने हेतु पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर की अध्यक्षता में राष्ट्रीय नियोजन समिति नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किया गया? तो यह किया गया था 1938 ईस्वी में। हरिपुरा अधिवेशन हुआ था और यह हरिपुरा अधिवेशन हुआ था सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में। तो हरिपुरा अधिवेशन 1938 में हुआ, सुभाष चंद्र बोस इसकी अध्यक्षता कर रहे थे और उस समय यह पता चल रहा था कि भारत अब आ, अपनी आजादी की, के लिए भारत आजाद होने ही वाला है, तो उसके लिए आर्थिक विकास के लिए क्या किया जाना चाहिए, तो उसके लिए राष्ट्रीय नियोजन समिति बनती है, नेशनल प्लानिंग कमेटी बनती है और डॉक्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू को प्रथम अध्यक्ष इसका बना दिया जाता है। उसके बाद पूरी रूपरेखा इसमें तय होती है। प्रश्न नंबर 24, मुंबई के 8 प्रसिद्ध उद्योगपतियों द्वारा बॉम्बे प्लान नामक योजना कब प्रस्तुत की गई? तो यह प्रस्तुत की गई 1944 ईस्वी में। जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि 1940 से 50 का जो दशक था उसमें भिन्न भिन्न लोगों के भिन्न भिन्न विचारधाराओं के भिन्न भिन्न विचारधाराओं के लोगों के प्लान आएंगे कि भारत का जो विकास है और स्पेशली आर्थिक विकास, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था हमारा विषय है तो उसको हम पढ़ रहे हैं, तो उसमें बॉम्बे प्लान आता है। आठ प्रसिद्ध उद्योगपति उस समय के, जिसमें टाटा बिड़ला जो अभी के प्रसिद्ध नाम है, जेआरडी टाटा उस समय, ठीक है, वो सारे इसमें शामिल होते हैं। उन्होंने एक बॉम्बे प्लान नाम से योजना प्रस्तुत करते हैं और इसका औपचारिक नाम होता है भारत के लिए आर्थिक विकास की योजना। अगर बॉम्बे प्लान का दूसरा नाम आपसे पूछ ले तो भारत के लिए, भारत के लिए आर्थिक विकास की योजना, भारत के लिए आर्थिक विकास की योजना 1944 में, जिसे प्रचलित फेमस भाषा में बॉम्बे प्लान भी कहा जाता है, जिसे टाटा बिड़ला प्लान भी कहा जाता है, प्रस्तुत की गई। और इसमें यह बात रखी गई <coughs> कि भारत को जो है मुक्त अर्थव्यवस्था, फ्री Economy, जिसमें हम पढ़ के आए ओपन Economy, जो हमारा 16 नंबर प्रश्न था, खुली अर्थव्यवस्था बनाई जाए, लेकिन साथ ही साथ, साथ ही साथ क्या हो, राज्य का पर्याप्त संरक्षण मिले, किससे? देसी उद्योगों को, देसी उद्योगों को। तो ये बात की गई क्योंकि भारत आजाद हो रहा था इस समय, 1944 के दौर में आजाद होने वाला ही था 47 में। तो अब क्या चल रहा था, अगर मुक्त अर्थव्यवस्था बना भी दिया जाता है तो मुक्त अर्थव्यवस्था में क्या होगा, वैश्वीकरण होगा।
सभी देश व्यापार कर सकते हैं, सभी कोई भी बड़ा उद्योगपति इन्वेस्टमेंट कर सकता है। तो उससे क्या होता, देसी उद्योगों को उतना नफा नहीं होता क्योंकि वो घाटे में आ जाते, उतना वो संबल की स्थिति में, उतना वो मजबूती की स्थिति में नहीं थे। तो एक बात इस प्लान में भी की गई कि राज्य भी प्रोटेक्शन करे देसी उद्योगों के विकास के लिए, एक बात कही गई थी। ये बॉम्बे प्लान था। 25 नंबर प्रश्न कहता है, भारत में नियोजन के संबंध में 1944 ईस्वी में गांधीवादी योजना, जैसे मैंने कहा अलग अलग विचारधारा, तो बॉम्बे प्लान क्या था, कॉरपोरेट पूंजीवादी आइडियोलॉजी वाली मुफ्त अर्थव्यवस्था की बात कर रही है। अब गांधीवादी योजना प्रस्तुत की गई श्री मन्नारायण द्वारा, और श्री मन्नारायण के द्वारा गांधीवादी जैसा कि नाम ही है, तो इसमें गांधी जी के जो दर्शन है, गांधी जी के जो मूल्य है कि गांव की अर्थव्यवस्था, ग्रामीण अर्थव्यवस्था मजबूत होना चाहिए, लघु कुटीर उद्योग मजबूत होना चाहिए, पंचायती राज की व्यवस्था होनी चाहिए, सबसे बड़ी कि विकेंद्रीकरण होना चाहिए, यानी कि एक ही जगह एक ही जगह अर्थव्यवस्था हाथ में ना हो, विकेंद्रीकरण हो, गांवों तक अर्थव्यवस्था हो, छोटे छोटे उद्योग लगे। ये गांधी योजना में था। श्री नारायण काफी महत्वपूर्ण नाम। 1945 में डॉक्टर एम एन रॉय, मानवेंद्र नाथ रॉय द्वारा नियोजन के लिए कौन सी योजना प्रस्तावित की गई? तो उस योजना का नाम था पीपुल प्लान, जिसे हिंदी में जन योजना, पीपुल्स प्लान जन योजना मानवेंद्र नाथ राय द्वारा प्रस्तुत की गई। और मानवेंद्र नाथ राय के बारे में मैं आपको बता दूं कि इनकी जो आइडियोलॉजी है वो मिश्रित सी है, लेकिन इनका जो झुकाव था वो साम्यवाद की तरफ ज्यादा था, साम्यवाद की तरफ ज्यादा था। और अब हम पढ़ के भी आए हैं कि समाजवादी और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, और भारत में जो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी 1925 में उसकी स्थापना एम एन रॉय द्वारा ही की गई थी, मानवेंद्र नाथ राय के द्वारा ही की गई थी। और यह ये क्या थे, ये नवीन मानववाद विचारधारा के प्रवर्तक भारत में माने जाते हैं। नवीन मानववाद के प्रवर्तक एम एन रॉय माने जाते हैं। पीपुल्स प्लान, लोगों की बात, लोगों की डिग्निटी, लोगों की गरिमा को ध्यान में रखते हुए आर्थिक विकास होना चाहिए। ये सारी योजनाएं जो है अर्थव्यवस्था की दिशा की ओर, भारत में आर्थिक विकास बेहतर कैसे हो, इस पर डेस जो डिस्कस हो सकती है, बेस्ट चीजें हो सकती है, वो चीजें अभी चल रही है। वर्ष 1950 में भारत में नियोजित विकास की रूपरेखा के क्रम में अब एक और प्लान आ गया, सर्वोदय योजना। तो हमने बॉम्बे प्लान को देखा, हमने सर्वोदय योजना हम पढ़ पढ़ रहे हैं, इसके साथ जन योजना हमने देखी, गांधी योजना देखी। तो सर्वोदय योजना श्री जयप्रकाश नारायण ने प्रस्तुत की और इसमें सबके उदय समावेशी विकास की बात थी। और जेपी जो थे, जयप्रकाश नारायण जी जो थे, गांधी जी से भी प्रभावित थे, यानी कि गांधी जी की विचारधारा भी इसमें थी। और साथ ही साथ श्री विनोबा भावे, श्री विनोबा भावे जिन्होंने भारत में, भारतवर्ष में क्या चलाया था, भू दान आंदोलन चलाया था, जमीन को दान में देने वाला आंदोलन चलाया था, ठीक है। और प्रथम सत्याग्रही हुए, प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही हुए विनोबा भावे। इन दोनों की विचारधाराओं का मिश्रण क्या था, सर्वोदय योजना थी। ये ध्यान में हमें रखना है। फाइव ईयर प्लान, पंचवर्षीय योजना के माध्यम से देश के सामाजिक और आर्थिक विकास, सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट को सुनिश्चित करने के लिए योजना आयोग, प्लानिंग कमीशन का गठन किया गया। और ये कब किया गया, 15 मार्च 1950 को किया गया। तो अब तक आर्थिक विकास कैसा हो भारत में, राज्य के द्वारा उस पर डिस्कस चल रही थी। उसमें बॉम्बे प्लान आया, गांधीवादी योजना आई, जन योजना मानवेंद्र नाथ राय की आई, जयप्रकाश नारायण की सर्वोदय योजना आई। अब इन सभी योजनाओं के बाद में एक चीज निकल के आई कि भारत में हम कैसा प्लान करेंगे, हम नियोजित विकास, प्लान्ड नियोजित विकास की ओर बढ़ेंगे और इसके साथ साथ मिश्रित अर्थव्यवस्था, जिसमें क्या होगा, जिसमें कुछ चीजें राज्य के हाथों में होगी, कुछ होगी निजी सेक्टर में। मिश्रित अर्थव्यवस्था का प्लान हम चलाएंगे, हम नियोजित प्लान्ड Economy की ओर बढ़ेंगे, जो पांच साल की हम योजनाएं बनाएंगे, ठीक है। और ये कौन करेगा सारा काम, ये करेगा योजना आयोग करेगा। योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को किया जाता है और 1950 को ये किया जाता है मंत्रिमंडल के प्रस्ताव के द्वारा। तो इसीलिए कहा जाता है कि योजना आयोग क्या है, ने तो संवैधानिक आयोग है, ने विधिक आयोग है। ये कैसा है, ये कार्यकारी निकाय है, कार्यकारी निकाय है, कार्यकारी निकाय है। तो ये बनता है 15 मार्च 1950 को। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम। योजना आयोग की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई, कैसी नियोगी समिति की सिफारिश की गई? 1944 से 46 के दरमियान कैसी नियोगी समिति ब्रिटेन के सरकार के द्वारा स्थापित की जाती है और यह समिति भारत में विकास के लिए योजना आयोग की सिफारिश करती है। तो योजना आयोग के गठन की जो अनुशंसा है वो कैसी नियोगी समिति ने की थी और कैसी नियोगी जो है उनके बारे में अगर हम बात करें, कैसी नियोगी जो है वो संविधान सभा के मेंबर बनी रहे, सदस्य रहे, संविधान सभा जो भारत के लिए संविधान का निर्माण किया था, उसके क्या थे? मेंबर थे, सदस्य थे। और साथ ही साथ भारत का जो फर्स्ट पहला वित्त आयोग है, फाइनेंस कमीशन है, उसके अध्यक्ष भी रहे। और आपको पता है वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 के तहत किया जाता है। और भारत का जो पहला मंत्रिमंडल था, पहला कैबिनेट था, उस कैबिनेट में कैसी नियोगी जो थे, राहत और पुनर्वास मंत्री भी रहे। क्या रहे? राहत और पुनर्वास के मंत्री भी रहे। और कैसी नियोगी समिति की सिफारिश पर योजना आयोग बना था। और इस कक्षा का हमारा अंतिम प्रश्न है, योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो वो योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी होते हैं। और पहले योजना आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो अब तक हमने 30 महत्वपूर्ण बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चन पर बात कर ली है। आप इन प्रश्नों को अच्छे से पढ़ना है, समझने की कोशिश करनी है, इन्हें कंठस्थ करने की कोशिश करनी है, रटना भी है कुछ तथ्यों को। आगे भी हम चर्चा को जारी रखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।